हलो गाइस कैसे हो आप लोग आसा करता हूँ सब लोग एक डम पढ़िया होंगे दोस्तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपका चार सवाल के बारे में देखे दोस्तो जो लोग भी मेरे पास मोबाइल रिप्यारिंग के लिए भैजता है तो उसका मन में चार सवा पास अपना मोबाइल को रिप्यार करने भेजते हों पहला कितना दिन चलेगा दूसरा क्या हम इसमें गेमिंग कर सकते हैं तीसरा चलते-चलते अगर 15 दिन के अंदर बंद हो गया तो क्या करें उसके बाद चौथा सवाल हम इसको रखें या बेज दें यह तो चारो सवाल है म अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो के लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हो सखेगा तो यह वीडियो को जादा से जादा आप दोस्तों के साथ भी सेयर करते हैं और सब्सक्राइब तो एकदम बनता ही है और घंटिका आइकन को आल में प्र जो आपके पास CPU रिवोलिंग कर लिए बहेजूंगा तो जो इसमें यूज करते हैं जो लिकूइड हो जो पीपीड हो जो भी चीज हम लोग यूज करते हैं रिवोलिंग के टाइम में वह सब एक नमबर मतलब वान क्लास का होता है मतलब एक दम सुपर क्वालिटी का होता ह जैसे ओरिजिनल में लगा क्या आता है इसलिए हम लोग जो है वादा करते हैं एक महिना तक अगर आपका उसके अंदर अगर रिवोलिंग का प्रब्लेम आता है तो हम उसको फ्री अप कोस्ट रिप्यार करके देंगे इसलिए क्योंकि हम लोग एक नमबर पॉलेटी का क्या हम इसमें गेमिंग कर सकते हैं दोस्तों गेमिंग कर सकते हो लेकिन जब आप रिप्यार करके लेते हो 15 दिन जैसा थोड़ा हलका फुलका गेमिंग थोड़ा बहुत गरम होने तक आप कर सकते हो ज्यादा ओबर हीटिंग करके अपना मोबाईल गरम नहीं कर सकते हो क्यो तो सेम चीज इसमें भी लागू होता है तो थोड़ा दिन उसको टाइम देना पड़ता है उसमें जो पेश्ट लगा होता है उसमें जो बॉलिंग किया जाता है वो धिरे-धिरे पुरा सेट हो जाता है उसके बाद आप सब कुछ कर सकते हो कोई प्रब्लेम नहीं होगा यह हो तो CPU IC पूरा खराब हो जाता है तो उसका रिक्स हम नहीं लेंगे हां अगर आपका नॉर्माली मतलब रिवालिंग के चलते डैड़ हो जाता है तो हम फिर से रिवालिंग करके आपका मोबाई को ठीक करके दें कोई एक्स्ट्रा कोस्ट नहीं लें यह हो गया तीसरा चौत् कि भाई हम यह मोबाईल रखें या बेज दें देखें यह डिशीशन एक्चुली में आपका ही मेरा इसमें कोई हाथ नहीं लेकिन हां एक मैजर ऑप्रेशन होने के बाद जो का वो पहले कर पाता था वो का वो उतना सहस्त मतलब सहसे नहीं कर पाए तो अगर आप हाई-end ग समझ में आया, 4 topics में मैंने बात कर दिया, 4 सबसे ज़यादा पूछने वाले उचके बारे मैं बता दिया अगर आपको ए वीडियो ए जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा आप दोस्तिलों के साथ इंस्टेग्राम में फेस्बुक में जरूर सेयर कर देना और अगर आपको ए वीडियो और ए जानकारी अच्छ को जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना ठीक है तोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद जाहीं दोस्ति